और अब सियासी बात करते हैं। धनबाद में अब मेयर और विधायक आर-पार की लड़ाई के मूड में है। पर्दे के पीछे की लड़ाई अब खुलकर सामने आ गई है। विधायक गुट के पार्षद मेयर के खिलाफ मोर्चा खोल चुके हैं तो मेयर गुट के पार्षद विधायक पर आरोप लगा रहे हैं। एक रिपोर्ट देखिए। धनबाद में मेयर विधायक में आर-पार, पार्षदों की बयानबाजी से चढ़ा पारा, कई पार्षदों का आरोप, विधायक ने नहीं दिया विकास कार्यों में साथ, कई पार्षदों ने मेयर के खिलाफ ही बिगुल फूंका। जी हां, धनबाद में मेयर वर्सेस विधायक का विवाद तूल पकड़ता ही जा रहा है। कई पार्षद तो विधायक राज सिन्हा के खिलाफ नजर आए। इसे लेकर पार्षदों ने गांधी सदन में मेयर के समर्थन में बैठक की।
बगैर जांच किए बगैर साक्ष्य के किसी को भी आरोपी ठहरा देना ये कहीं से भी उचित नहीं है। और हम सरकार से ये भी मांग करेंगे आप लोगों के माध्यम से कि भाई विधायक जी के द्वारा भी जो छः साल से वो भी विधायक हैं, उनके विधायक मद से जो योजना का काम हुआ है, जो जितने भी सड़क नाली बनी है, उसकी भी गुणवत्ता की जांच होनी चाहिए।
निगम बोर्ड पर आरोप लगाया गया है कि पार्षद लोग चोर है, निगम चोर है, तो उसकी जांच होनी चाहिए।
इस बैठक में 55 वार्ड वाले धनबाद नगर निगम के 12 पार्षद शामिल हुए। उसमें से भी एक पार्षद प्रतिनिधि ने बैठक में शामिल होने के लिए किए गए हस्ताक्षर को ही गलत ठहरा दिया।
माननीय विधायक जी के कि भाई उनके भी चीज़ों को जांच उच करना चाहिए। तो देखिए ये संवैधानिक बात है और वो जांच का विषय सरकार का है, वो किस आधार पे जांच करते नहीं, तो इस पे पक्ष विपक्ष होना नहीं चाहिए। तो गलती से उन लोगों ने कहा तो हमने विश्वास पे साइन कर दिया, लेकिन जब फोटो खिंचाने की बारी आई तो हमें लगा कि नहीं ये तो गलत है भाई।
55 पार्षद वाले धनबाद नगर निगम में से कई मेयर चंद्रशेखर अग्रवाल के खिलाफ हैं और विधायक राज सिन्हा ने कहा भी कि वो नगर निगम ही क्या अपने कार्यों की गुणवत्ता के लिए भी तैयार हैं।
जितना काम जांच कराना है, जितना काम धनबाद सबका जांच होना चाहिए, उसमें दिक्कत क्या है? जांच तो होते रहे, अच्छा ना।
मेयर और विधायक के बीच की सियासी लड़ाई में पार्षदों का भी अपना अपना पक्ष तय हो गया है। अब जो बीच के हैं, जो तटस्थ हैं, जिन्हें इस सियासत से कुछ लेना देना नहीं, असली मुश्किल तो उनके लिए हो रही है। News11 Bharat के लिए धनबाद से कुंदन सिंह की रिपोर्ट। तो धनबाद में बीजेपी के अंदर जबरदस्त घमासान मचा है। विधायक और मेयर का विवाद तूल पकड़ता ही जा रहा है, पर विधायक और मेयर के इस युद्ध में सांसद साहब चुप हैं। एक रिपोर्ट देखिए।
ही पार्टी से जुड़े भाजपा विधायक राज सिन्हा और मेयर शेखर अग्रवाल के बीच तल्खी जहां सुर्खियां पा रही है, वहीं इस मामले में सांसद पीएन सिंह कुछ भी बोलने की स्थिति में नहीं है और कह रहे हैं कि अभिभावक होना कोई पद नहीं, इस मामले में वो कुछ भी नहीं बोलेंगे, संगठन के ऊपर जवाबदेही है। सवाल यह है कि आखिर भाजपा में हो क्या रहा है? क्या भाजपा के अंदर जो गर्माहट दिख रही है, जो आग दिख रही है, उसे बुझाने के लिए कोई आगे नहीं आएगा?
चाल चरित्र और चेहरे की पार्टी कहे जाने वाली धनबाद बीजेपी में फिलहाल कुछ भी ठीक ठाक नहीं चल रहा। पार्टी के भीतर मचे अंतरकलह खुलकर सामने आ गए, जहां एक ही पार्टी से ताल्लुक रखने वाले बीजेपी विधायक राज सिन्हा और मेयर चंद्रशेखर अग्रवाल के बीच विवाद हर रोज अखबार और टीवी की सुर्खियां बन रहा है। वहीं इस विवाद की जड़ में पिछला विधानसभा चुनाव माना जाता है। बताया जाता है कि पिछली रघुवर सरकार में ताकतवर माने जाने वाले मेयर शेखर अग्रवाल कई मुद्दों पर राज सिन्हा की मांग की परवाह तक नहीं करते थे और अपनी मनमानी करते रहे। यहां तक कि सड़क, पानी, फ्लाईओवर सहित कई मुद्दों पर दोनों के बीच मतभेद खुलकर सामने आए।
गाना है जो तुमको हो पसंद वही बात कहेंगे, तुम दिन को अगर रात कहो रात कहेंगे, जो तुमको। बस धनबाद की जनता के लिए इतना ही।
इधर मेयर शेखर अग्रवाल ने कहा कि विधायक से उनकी कोई रंजिश तो है नहीं और ना ही विधायक ने ऐसे कोई विकास की मांग रखी जिसे निगम ने पूरा नहीं किया। अगर कोई ऐसी चिट्ठी हो तो विधायक दिखाएं।
तो बेहतर जवाब वही दे सकते हैं, मुझे नहीं पता है। मेरे पास उनका कोई मैसेज नहीं है, कोई चिट्ठी नहीं है, कोई संवाद नहीं है इस मामले में, इसलिए मैं कैसे आपको बता सकता हूँ।
इधर बीजेपी के विधायक और मेयर के बीच तलखी और विवाद के मुद्दे पर धनबाद सांसद पीएन सिंह सीधे तौर पर कुछ भी कहने से परहेज कर रहे हैं और उनका कहना है कि वो पार्टी के अभिभावक हैं, लेकिन किसी पद पर नहीं है। इस मामले को लेकर जो तय करना है संगठन को तय करना है।
कहेंगे यह तो हम हमें पता नहीं। आज आ रहे हैं, परसों तरसों आए थे मेयर साहब, आज आ रहे हैं, साथ में हम लोग जाएंगे, बहुत सी बातें होगी।
सवाल इसलिए भी मौजूद हो गई है क्योंकि दोनों के बीच लगातार किसी न किसी मुद्दे पर बयानबाजी चल रही है और इससे कार्यकर्ता असमंजस की स्थिति में है, जबकि जवाब में विधायक राज सिन्हा कह रहे हैं कि अब वो इस मसले पर कुछ भी नहीं बोलेंगे और एक यहां तक कि गाना गुनगुना देते हैं और कहते हैं कि जो तुमको पसंद हो वही बात कहेंगे। कैमरामैन कृष्णा के साथ अभिषेक कुमार, News11 Bharat, धनबाद।
और अभिषेक सहयोगी हमारे साथ धनबाद से सीधे जुड़ चुके हैं। अभिषेक, जो तुमको हो पसंद वही बात कहेंगे, तुम दिन को अगर रात कहो तो रात कहेंगे। काफी शायराना अंदाज राज सिन्हा का नजर आया, पर एक एक ये जब मैं पूरी स्टोरी देख रहा था तो मेरे दिमाग में भी एक गीत आया कि तुम अगर मुझको ना चाहो तो कोई बात नहीं, तुम किसी और को चाहोगे तो मुश्किल होगी। तो कैसे देखें अभिषेक इसे?
जी बिल्कुल सही कहा आपने अभिषेक की इस मामले में सियासी तूफान तो मचा हुआ है। ये धनबाद में इस वक्त में अगर आप कहें तो भाजपा की जो अंतरकलह है ये इस वक्त में चौक चौराहों से लेकर सियासी गलियों में सबसे ज्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है कि पार्टी विथ डिफरेंस कही जाने वाली पार्टी में हो क्या रहा है।
हम्म।
और स्वाभाविक है कि इसकी चर्चा होनी भी है, क्योंकि हाल तक ये पार्टी सत्ता में थी झारखंड में और रघुवर जी उसके मुखिया थे। तो ये ये इसकी पार्टी की अगर ये कहें तो इसकी नींव रघुवर जी के टाइम में ही पड़ गई थी। रघुवर जी के समय में ही बहुत सारी चीजें जो है, जो करवाहट जो रहा, यानी जो उनके करीबी रहे रघुवर जी के सत्ता में जो बहुत करीब रहे और उससे जो दूर रहे या जिनको पूछ नहीं मिली, वो थोड़ा कहीं ना कहीं दुखी रहे और न न चाहते हुए भी वो चीजें सामने आ गई। देखिए, जो बातें हम कहना चाह रहे थे वो यही है कि पिछले बार विधानसभा चुनाव में ये करवाहट बढ़ी थी और विधायक राज सिन्हा का एक बयान था कि इस बार जो है मुझे जनता ने बचा लिया, जनता ने चुनाव जिताया, वरना पार्टी के कुछ लोग उनको हराने की साजिश कर रहे थे। वो नाम नहीं खोले, नाम नहीं बताए, लेकिन उन्होंने ये बात कह के सार्वजनिक मंच पर और टीवी के जरिए बयान देकर ये सुर्खियां दी थी और अखबारों की कतरन आज भी सुरक्षित है। दूसरी बड़ी बात यह है कि विधायक और विधायक के अलावा सांसद भी उस वक्त में काफी गुस्से में थे, जब निगम ने टैक्स, होल्डिंग टैक्स जो है लेना शुरू कर दिया था और कई तरह की बात सामने आई थी उस समय में, या कई मोर्चों पर कई बातों पर जो है ये नाराजगी देखने को मिली थी। हालांकि आज के परिदृश्य में थोड़ा माहौल बदल गया है। सांसद का जो है वो झुकाव थोड़ी मेयर की तरफ हो गई है, लगातार वो मेयर के पक्ष में बयान भी दे रहे हैं। विधायक की जो तलखी है भ्रष्टाचार के मुद्दे पर वो लगातार बयानबाजी कर रहे हैं, लगातार बयान दे रहे हैं, तो पार्टी को लेकर भी थोड़ी असहज है। हालांकि प्रदेश स्तर से उनको थोड़ी नसीहत भी मिली है कि इस मामले पर वो ज्यादा नहीं बोले, लेकिन कल वो मुख्यमंत्री से मिलकर आए हैं। और देखिए बड़ी बात यह है कि वो फ्लाई ओवर की मांग करके, यहाँ तक कि एयरपोर्ट की मांग करके आए हैं, तो कुछ लोग सोशल मीडिया पर चर्चा भी छेड़े हुए हैं। लेकिन एक बड़ी बात यही है कि इस वक्त में विकास के मुद्दे पर अगर कहें तो पक्ष और विपक्ष भाजपा में ही जो है सब कुछ देखने को मिल रहा है, बाहर से कुछ नजर नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे विधायक जो है वो लगातार फेसबुक पर अपनी जो या ट्विटर पर जो लिख रहे हैं वो भी बहुत ज़्यादा मतलब चर्चा का विषय बना हुआ है। जैसे उन्होंने कल ही एक ट्वीट किया था जिस पर पाँच तारीख को ट्वीट किया था, उसमें उन्होंने लिखा कि सिमट कर रह जाती है कुछ भावनाएं खुद ब खुद, जहां परवाह न हो नाराजगियों की वहां शिकायतें भी नहीं होती। तो वो बहुत सारी बातें वो कहना चाह रहे हैं, खुल के कह नहीं पाते और मेयर से उनकी चूंकि अभी बातें नहीं हो पाती, मुलाकातें भी नहीं हो पा रही है। तो आज सांसद से जब मैंने पूछा कि ये दोनों के बीच की नाराजगी दूर क्यों नहीं होती, तो वो उन्होंने बड़ा मजेदार टिप्पणी किया कि तीर कमान से और बात जवान से अगर निकल जाए तो वो वापस नहीं आती, और अभिभावक होना कोई पद तो है नहीं, तो इस मामले पर संगठन देखेगी और संगठन इस पर विचार करेगी। लेकिन वो इन्होंने भरोसा दिलाया, क्योंकि देखिए सांसद यहाँ अभिभावक रहे हैं मजबूती से 40 साल की राजनीति में उन्होंने एक तरह से पार्टी को फर्श से अर्श तक पहुंचाया है, तो उनकी जवाबदेही ज्यादा बढ़ जाती है। और इसीलिए उन्होंने कहा कि मेयर और विधायक के दोनों से चर्चा होगी, दोनों से मुलाकात होगी और सारी चीजें उन्होंने बताया कि दुरुस्त हो जाएगी। तो अब पार्टी के अंदर जो अंतरकला है विभिन्न मुद्दों को लेकर, ये अब कब खत्म होगी ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल पार्टी की ओर से यही कही जा रही है, राज्य स्तर पर भी दिशा निर्देश दिए गए हैं और जो हमें जानकारी है प्रदेश अध्यक्ष जो है उन्होंने भी नसीहत दिया है कि इस मामले में विवाद से बचा जाना चाहिए, इससे पार्टी की छवि खराब होती है। तो अब देखना होगा कि इस नसीहत का असर क्या होता है। लेकिन देखिए विधायक राज सिन्हा के जो कार्यशैली है उससे लगता नहीं है कि वो अपनी बातों में या जो अपने काम का जो तरीका है उससे वो रोल बैक होने वाले हैं, क्योंकि उनका एक ही चीज है कि जो गलत है वो हम बोलेंगे। वो कहते हैं कि अगर सच कहना बगावत है तो समझो हम बागी हैं, और वो लगातार इस मामले पर बोले जा रहे हैं, कह, कह रहे हैं। उन्होंने निगम के आज भी कहा है कि निगम में भ्रष्टाचार है, उसकी जांच होनी चाहिए। वो कह रहे हैं कि निगम में अकेले मेयर तो होते नहीं है, आईएएस पदाधिकारी आते हैं, उनकी जवाबदेही होती है, वो सरकार के कस्टोडियन होते हैं। अगर कोई गड़बड़ी हो रही है तो उनकी भी जवाबदेही उतनी ही बनती है। आखिर ये गड़बड़ी हो क्यों रही है? आखिर ये करोड़ों रुपए के घोटाले की बात अगर सामने आ रही है तो केवल जिम्मेवारी किसकी बनती है, उसमें ये सारी बातें सामने आई थी।
हम्म।
उसके बाद मेयर के अलावा अगर बात करी तर तो सांसद ने भी कई मुद्दों पर नाराजगी जताया है। ये अलग बात है कि पहले जो उनका सुर था और आज के सुर में थोड़ी बदलाव आ गए हैं।
हम्म। हम्म।
पहले वो मेयर पर भी हमलावर होते थे, कई बयान ऐसे आए हैं जिसमें दोनों की तलखी को हम लोगों ने दिखाया है, सुर्खियां भी बनी है, लेकिन आज थोड़ी नजदीकियां बढ़ गई है। तो देखिए राजनीति में कब कौन दोस्त हो जाए, कौन कब दुश्मन हो जाए, कब कौन इधर बैठे कब उधर, ये कहना बड़ा मुश्किल है। तो राजनीति होती ही ऐसी है, सियासी चीजें ऐसी चलती है। और घर में जहां कहीं भी लोग रहते हैं, थोड़े कार्यकर्ता थोड़े परेशान है, वो किधर जाएं, किसकी बात करें।
हम्म।
और फेसबुक पर जो है सब अपने अपने दर्द बयां कर रहे हैं, तो इसीलिए थोड़ी सी ये थोड़ा ज्यादा जो है चटकारे लेकर अभी चर्चा जो है छाया हुआ हर कोई सोशल मीडिया पर।
बिल्कुल, यहाँ अभी अभी हमने एक रिपोर्ट दिखाई थी अभिषेक, अभी हमने एक रिपोर्ट दिखाई कि गांधी सदन में पार्षदों की बैठक थी, पचपन पार्षदों वाले धनबाद नगर निगम में बारह पार्षद आए, उसमें से भी बारह पार्षद में कई पार्षद तो ऐसे थे जिन्होंने कहा कि भाई इस राजनीति से मेरे को मतलब नहीं है। तो कई पार्षद तो वो तटस्थ वाले पार्षद है जो कि बीच में फंस जा रहे हैं, उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि वो विधायक की हाँ में हाँ मिलाएं, मेयर की हाँ में हाँ मिलाएं। तो इससे कहीं ना कहीं ये जो बीच का जो ये काम होता है नगर निगम का, वो काम कहीं ना कहीं इसको लेकर के सफर तो नहीं कर रहा है।
उसका कारण भी समझिए ना कि देखिए, जो स्टैंडिंग कमेटी में सदस्य रहे या जो मेयर के करीब रहे पार्षद, उनको ज्यादा परेशानी नहीं हुई, उनको जो है कार्य के हिस्से में या राशन जो है आवंटन, खास करके जो राशि का आवंटन, माफ करेंगे, जो राशि का आवंटन है ज्यादा हुआ, तो वो ज्यादा कुछ नहीं बोलेंगे और स्वाभाविक है कि वो उनके पक्ष में आएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन जिनको लगा कि हमें पूरे पांच साल, पूरे, पूरे पांच साल के टेन्योर में हमारे हिस्से का जो है हक है नहीं मिला या हमने जो चाहा वो नहीं मिला, तो वो थोड़ी नाराजगी और उसकी संख्या ज्यादा है। देखिए, बारह लोग समर्थन में आते हैं और पचपन में से बाकी जो है अगर विरोध करते हैं किसी न किसी रूप में, तो ये अच्छी स्थिति नहीं कही जा सकती है मेयर के। तो मेयर थोड़ी से परेशान ज्यादा है, क्योंकि पार्टी में भी कुछ लोग, खुद विधायक जो हैं लगातार उनके बयान से असहज दिख रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये जरूर है कि थोड़ा सांसद के उनके साथ मिलने से उनकी ताकत अभी मजबूत है, लेकिन अन्य स्थितियों में कहें तो वो ज्यादातर घिरते जा रहे हैं और लगातार चूंकि जांच भी अभी निगम पे शुरू हो गई है तो उनको थोड़ी चिंता अपनी छवि को लेकर भी है।
हम्म। चिंता हो रही है।
और इसीलिए देख रहे हैं कि इस वक्त में सोशल मीडिया पर सभी लोग जो हैं अपने अपने पक्ष में जो है लगातार बयानबाजी हो रही है, लगातार उस पर पोस्ट लिखे जा रहे हैं, जो कार्यकर्ता है वो पोस्ट लिख रहे हैं और सब जो है अपना ब्रांडिंग कर रहे हैं और ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे वजह से ये ये विकास का हुआ और हुआ भी है।
हम्म।
ऐसा नहीं कि निगम में मेयर ने कोई कार्य नहीं किया है, किया है बहुत सारे विकास कार्य उन्होंने।
हम्म। हम्म।
आज भी जो बेकार बांध का जिक्र किया कि बेकार बांध उन्होंने बेकार अब नहीं रहता, वो देखने लायक है, वो सुंदर है, धन, धनबाद शहर की वो खूबसूरती जो है नजर आ रही है।
हम्म।
उन्होंने सड़कें जो है निर्माण कराने में सहयोग लिया, एट लेन सड़क ले आया, ये बहुत सारे कार्य उन्होंने किया, स्ट्रीट लाइट लगवाए, तो कई तरह के कार्य उन्होंने किया है जिसका वो जिक्र किया। और उनका, उनके तरफ से जो लोग हैं वो कह रहे हैं कि भाई सांसद और विधायक भी चुनाव जीतने के दौरान जो है इस बात का जिक्र किया कि देखिए निगम में विकास हुआ, ये सारे दिखाए गए, तो ये भी है। लेकिन कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि इस विकास के नाम पर लूट भी तो बहुत हुए, ये लूट की छूट किसने दिया?
हम्म।
रघुवर राज में खूब जिनकी जो पहुंच थी उन्होंने अपने मजे किए, बहुत अच्छे खासी स्थिति में रहे। तो ये दोनों तरह की बात है, मतलब ये कह सकते हैं कि जो सुविधा की राजनीति हुई है और इसमें सबसे ज्यादा लाभ उनको मिला है जो रघुवर जी के करीबी थे।
हम्म। जी।
और कहा भी यही जाता था कि उस वक्त में रघुवर जी के करीबी होने के नाते मेयर साहब को फंड भी ज्यादा मिले, विकास के उनके पास अवसर भी ज्यादा मिले और उन्होंने अपने मनचाहे कार्य भी किए।
हम्म हम्म।
तो यही बात है। और विधायक थोड़े वो खाली खाली रहे, उनके बहुत सारे हाथ में कुछ काये नहीं। तो कुछ चीजें आप समझ सकते हैं, जब विकास होंगे, पैसे खर्च होंगे तो उसका लाभ हर तरह से होता है। और आप समझ सकते हैं कि आ, मैं कहना क्या चाह रहा हूं।
हम्म हम्म।
तो बातें वही सब है कि बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जिसमें अगर आप विकास कराएंगे नहीं, फंड आप ये करेंगे तो जनता के बीच आप कहेंगे क्या?
जी जी बिल्कुल।
तो यह लड़ाई सिर्फ यह अभी तक नहीं है, ये आगे भी है भविष्य की। क्योंकि सांसद के बाद उत्तराधिकारी कौन होगा, धनबाद का सांसद कौन बनेगा, तो मेयर और विधायक इस लेवल पर अपनी एलिजिबिलिटी भी साबित करना चाहते हैं कि हम यहीं तक नहीं, हम आगे भी देखना चाहते हैं। ये दूर की राजनीति हो रही है, ये आ, ये आ, अभी की राजनीति नहीं हो रही है, ये बड़ी लंबी राजनीति है।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। जी।
अभिषेक।
चलिए चलिए अभिषेक, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस खबर पर ज्यादा जानकारी देने के लिए, इस खबर की सही मायने में समीक्षा बताने के लिए।